ऐसा क्या हुआ कि बच्चे उतरे सड़कों पर? शिक्षा विभाग के दावों की पोल खोलता ये वीडियो। सिर्फ एक शिक्षक के जिम्मे हाई स्कूल, अपने भविष्य के लिए बच्चों ने उठाया ये खतरा। सरकारी स्कूलों में शैक्षणिक गुणवत्ता बढ़ाने को लेकर सरकार के दावे भले ही बड़े-बड़े हों, लेकिन हकीकत कुछ और ही बयां करती है। शिक्षा विभाग के सभी दावों को खोखला भी साबित करती है। राजनांदगांव जिले में स्कूली शिक्षा का ढांचा पूरी तरह चरमराता दिखाई दे रहा है। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि कई स्कूल एक-एक शिक्षकों के भरोसे चल रहे हैं, तो कहीं जर्जर व बदहाल भवन में स्कूल संचालित किया जा रहा है। यही कारण है कि सरकारी स्कूलों में बच्चों का दाखिला लगातार घटता जा रहा है। डोंगरगढ़ विकास खंड के अंतर्गत शासकीय पूर्व माध्यमिक शाला बागनदी में भी कुछ ऐसा ही मामला सामने आया है, जहां शिक्षकों की नियुक्ति की मांग को लेकर स्कूली बच्चों ने अपनी जान जोखिम में डालकर National Highway पर उतरना पड़ा। इस वजह से लंबे समय तक National Highway पर लंबा जाम लगा रहा। आपको बता दें कि वर्तमान में शाला में बच्चों की संख्या बयासी है। बयासी बच्चों की शिक्षा की जिम्मेदारी एक ही शिक्षक के कंधों पर है। इसे लेकर कई बार शिकायतें भी की गई, लेकिन शिक्षा विभाग के कानों में बच्चों के भविष्य को लेकर जू तक नहीं रेंग रही। अंततः शिक्षकों की नियुक्ति की मांग को लेकर मासूम बच्चों को National Highway पर उतरना पड़ा। बच्चों ने सबसे पहले National Highway 6 पर चक्का जाम कर दिया, जिसके बाद प्रशासनिक अमले में अफरा तफरी मच गई और बरसों से कुंभकर्ण की नींद सोया प्रशासन हरकत में आया। मौके पर प्रशासनिक अधिकारी पहुंचे तो उन्होंने समस्या के निराकरण के लिए आश्वासन दिया। इसके बाद बच्चों को समझाइश दी गई, हाथ पैर जोड़ा गया। उसके बाद उन्हें कहा गया कि अब आप अपने स्कूल और घर जाएं। वहीं कलेक्टर ने मामले को गंभीरता से लेते हुए तत्काल दो शिक्षकों की व्यवस्था करने के आदेश जारी किए। राजनांदगांव से TCP 24 के लिए विपुल कन्हैया की रिपोर्ट।